राजधानी जयपुर से 150 किलोमीटर दूर लगने वाला कार्तिक महीने में विश्व प्रसिद्ध मेला इस बार बिना मवेशियों के लगेगा। दरअसल प्रदेश में जिस तरह Lumpy Virus का कहर बढ़ रहा था, उसके बाद चिकित्सकों की सलाह भी जो है ली गई थी और राज्य सरकार ने भी निर्णय लिया कि अभी तक चौहत्तर हज़ार से अधिक मवेशियों की मौत हो चुकी है। अगर मवेशियों को जो है मेले में लाया जाता है तो संक्रमण और बढ़ जाएगा, जिसके बाद राजस्थान सरकार की ओर से फैसला लेते हुए इस विश्व प्रसिद्ध मेले में पशुओं की को न रखने का निर्देश दिया गया है। हालांकि पशुओं के आने के कारण ही जो है, उसके निवेशकों के कारण ही जो है आकर्षण बढ़ता था, लेकिन इस बार भारतीय पर्यटक और विदेशी पर्यटकों को ये आकर्षण देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन एक से सात नवंबर तक जिस तरह प्रसिद्ध मेला चलेगा, वहाँ विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाएगा। सांस्कृतिक कार्यक्रम, धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा, जिसकी तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही है। एक तारीख को जो है चक दे इंडिया और जो है राजस्थान फुटबॉल मैच का आयोजन होगा। साथ ही साथ दूसरे दिन भारतीय पर्यटक और विदेशी पर्यटकों के बीच जो है गिल्ली डंडा का आयोजन होगा, साथ ही लंगड़ी टांग का भी आयोजन होगा, जिसकी तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही है। हालांकि प्रशासन का कहना है कि इस धार्मिक कार्यक्रम में हर बार देखने को मिलता था, जब पशु आते थे तो लोगों की भीड़ देखने को मिलती थी, लेकिन इस बार प्रशासन को डर भी है कि कहीं ना कहीं जब पशु मेले का आयोजन नहीं हो रहा है तो निश्चित तौर पर पर्यटकों की जो है भीड़ भी कम देखने को मिलेगी। इसके देखते हुए राजस्थान सरकार की ओर के विभाग की ओर से प्रचार प्रसार भी जोरों शोरों पर किया जा रहा है, ताकि जो पर्यटक है वो ज़्यादा संख्या में यहाँ आ सके और धार्मिक मेला यानी कि विश्व प्रसिद्ध मेले का आनंद उठा सके। इसको लेकर जगह जगह पोस्टर बैनर भी लगाए जा रहे हैं, क्योंकि ये जो मेला है राजधानी जयपुर से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर Pushkar में आयोजित होगा। इसको लेकर कह सकते हैं पंडाल भी लगाने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि एक तारीख से सात तारीख तक ये जो है कार्यक्रम का आयोजन होगा। अलग अलग जिम्मेदारियां विभाग के अधिकारियों को दी गई है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जो है लोगों को जुटाया जा सके, लोगों की भीड़ जुटाई जा सके। Basant Pandey, TV nine, Jaipur.